नमस्कार दोस्तों, SWEDEN में दंगे, massive riots breakdown in SWEDEN। Discuss करेंगे इस टॉपिक को कि इस टॉपिक में ऐसा हुआ क्या है कि SWEDEN में इतना बड़ा ब्रेकआउट हो गया और दंगे हो गए। सो, इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिलेगी कि SWEDEN में क्यों ऐसा हुआ, क्या कौन सी पॉलिटिकल पार्टीज़ इसमें इन्वॉल्व हैं और किस पॉलिटिकल पार्टी का रोल था और एक्चुअल में हुआ क्या। बेसिकली मैं आपको बता दूँ कि जो राइट्स स्टार्ट हुए हैं वहाँ पे एक जो पॉलिटिकल पार्टी का सपोर्टर है उसने जो है कुरान जो बर्न कर दी और उसके बाद जो है MASSIVE OUTBREAK हो गया पूरे SWEDEN में। और डिस्कस करेंगे इस टॉपिक को और आपको बहुत कुछ जानने, जानने को यहाँ पे मिलेगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप सब्सक्राइब कर दीजिए नॉलेज आईक्यू को फॉर मोर एक्साइटिंग वीडियोस। ना देखिए, ये जो है आप देख सकते हैं यहाँ पे SWEDEN और नॉर्वे दो कंट्रीज़ हैं और यहाँ पे डेनमार्क भी है। सो बेसिकली डेनमार्क की एक पार्टी है जिसकी हम बात करेंगे और वो डेनमार्क की कैपिटल है कोपनहेगन और नॉर्वे की कैपिटल है ओस्लो, SWEDEN की है स्टॉकहोम। सो बेसिकली जो MASSIVE BREAKOUT हुआ है वो साउथ SWEDEN में हुआ है। तो दिस यहाँ पे जो एरिया देख रहे हैं जिसको मैं मार्क कर रहा हूँ इस एरिया में हुआ है। और मैं आपको बता दूँ कि जब ये हुआ है तो ये कुछ इमेजेस हैं आपके सामने जो राइट्स की, तो आप देख सकते हैं। देखिए, सबसे पहले मैं बता दूं आपको SWEDEN के बारे में। SWEDEN जो है वो मल्टी कल्चरल कंट्री है जहाँ पे सभी लोग रहते हैं। वेल, क्रिश्चियन सबसे ज़्यादा रहते हैं, उसके बाद मुस्लिम्स हैं और भी जो इंडियंस हैं, इस तरीके के सभी कल्चर के जो लोग हैं वो वहाँ पे रहते हैं। और SWEDEN और नॉर्वे जो है वो हमेशा से के लिए, हमेशा से ही पीस के लिए जानी जाती है वो कंट्री, जहाँ पे सबसे ज़्यादा पीस है। आप जानते हैं जितने भी इंडेक्स आते हैं SWEDEN, फिनलैंड और जो नॉर्वे है ये हमेशा जो है टॉप कंट्रीज रही हैं। नाउ ऐसा क्या हुआ कि एकदम से इतना बड़ा MASSIVE OUTBREAK हो गया जहाँ पे इतना बड़े जो है दंगे हो गए। सो देखिए, सबसे पहली बात कि जब हुआ तो वहाँ पे कम से कम 10 पीपल्स को अरेस्ट कर लिया गया और बहुत से पुलिस ऑफिसर जो है वो इंजर्ड हो गए इस क्लैश में। नाउ सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो देखिए, एक जब ये MASSIVE OUTBREAK हुआ तो एक जो इंसान ने वहाँ पे जो है कुरान में कुरान को जला दिया और उसके बाद जो है पूरे में दंगे भड़क गए। सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो जैसे कि SWEDEN एक मल्टीकल्चरल नेशन है और एक रिपोर्ट के हिसाब से कम से कम 8 लाख वहाँ पे इस्लाम फॉलोअर्स रहते हैं और इसके अलावा अभी प्रेजेंट में 8 लाख इस्लाम फॉलोअर वहाँ पे रह रहे हैं SWEDEN में और पॉपुलेशन जो है वो पूरी 1 करोड़ है। जो पॉपुलेशन 1 करोड़ है प्रेजेंट में और मुस्लिम्स की जो वहाँ पे रेशियो है वो 8 लैक्स है। और अगर मैं बात करूँ तो इनका कहना है कि यूरोप में हमारे जो है वो टोटल 4.9% इस्लाम फॉलोअर बढ़ेंगे आगे चल के।
सो देखिए, अभी के लिए अगर मैं आपसे कहूँ तो सबसे ज़्यादा हैवी ट्रांसफॉर्मेशन जो है वो SWEDEN SWEDEN की सोसाइटी जो है वो फेस कर रही है। क्योंकि जब कोई नए लोग आते हैं तो वहाँ का क्यूजीन बदलता है, वहाँ का कल्चर चेंज होता है। सो बेसिकली बहुत सी चीज़ें वहाँ पे चेंज हो जाती हैं। अब जो सबसे बड़ा पार्ट है, जो यहाँ पे नई पॉलिटिकल पार्टी है जिसे हम डेनिश स्ट्राम कुर्स, तो ये एक नई पॉलिटिकल पार्टी है। डेनिश मतलब कहाँ की है? डेनमार्क की है। सो ये डेनमार्क की पार्टी है। देखिए, सबसे पहले मैं स्ट्राम कुर्स, जिसको हार्डलाइन भी कहते हैं, इसके बारे में मैं आपको कुछ बताता हूँ। तो ये जो पॉलिटिकल पार्टी है ये बेसिकली डेनमार्क की पार्टी है। डेनमार्क आप देख सकते हैं, जिसकी कैपिटल है कोपनहेगन। डेनमार्क की ये पार्टी है और डेनमार्क की ये पार्टी जो 2017 में फाउंड हुई थी, इसको फाउंड किया था रासमुस पलुदान ने। रासमुस पलुदान ने इसको फॉर्म किया था और जिसका फोकस है only anti Islamic stance. So basically ये जो है डेनमार्क में पार्टी थी। डेनमार्क में इनको उतनी पॉपुलैरिटी मिल नहीं रही थी, तो इन्होंने सोचा कि हम SWEDEN में SWEDEN में हम जाके पॉपुलैरिटी गेन करते हैं। SWEDEN का एक शहर है माल्मो, तो यहाँ पे ये रैली करना चाहते थे, वहाँ पे ये रैली करना चाहते थे, वहाँ की गवर्नमेंट ने, SWEDEN की जो अथॉरिटी है उसने मना कर दिया। Now basically देखिए, ये पॉलिटिकल पार्टी को अटेंशन बिल्कुल नहीं मिल रहा था SWEDEN में, तो इन्होंने सोचा कि वहाँ पे हम मियामो जाते हैं, मियामो में हमको अटेंशन मिलेगी, और ये वहाँ से मियामो के लिए निकलते हैं। बट एट लास्ट होता क्या है कि मियामो की जो अथॉरिटी है वो मना कर देती है कि नहीं, हम आपको परमिशन नहीं देंगे। बट मियामो क्यों चुन रहे हैं ये, मियामो को ही क्यों चुन रहे हैं ये? तो मियामो को इसलिए चुन रहे हैं क्योंकि वहाँ पे जो मुस्लिम्स की मेजॉरिटी है वो बहुत ज़्यादा है। अबाउट 16 से 18 परसेंट जो मेजॉरिटी है वो माल मियामो में जो है 16 टू 80 परसेंट है मेजॉरिटी मुस्लिम्स की है। बट अदर सोर्सेज ये भी कहते हैं कि अप्रॉक्स 20 टू 24 परसेंट जो है वो मेजॉरिटी है। सो आप देख सकते हैं कितना बड़ा जो है ट्रांसफॉर्मेशन है। अगर आप मान लीजिए एक करोड़ की आबादी है तो एक करोड़ की आबादी में एट लैक्स अभी मुस्लिम है प्रेजेंट में, और अदर सोर्सेज की अगर हम माने तो 20 टू 24 परसेंट है। तो बेसिकली अच्छी खासी आबादी है। तो बेसिकली उनको वहाँ पे अटेंशन नहीं मिल रही थी, तो उन्हें लगा हम SWEDEN चलते हैं, हमको SWEDEN में बहुत अटेंशन मिल जाएगी। तो देखिए, लेकिन SWEDEN की जो गवर्नमेंट है, अथॉरिटी है, वो बहुत अच्छे से जानती है उनको। उनके यूट्यूब पे उन पे कई वीडियोस उनने देखे हैं, कई उन्होंने जो उनकी जो लाइव कमेंट्री है, जो न्यूज़ में उन्होंने उनको देखा है। तो बेसिकली उनने टोटली डिनाई कर दिया कि नहीं, हम आपको एंट्री बिल्कुल नहीं देंगे, क्योंकि अगर आप जहाँ हो आप वहीं रहो, हम अपने शहर में या अपनी जगह पे आपको कोई एंट्री नहीं देंगे। बट जब ऐसा हुआ तो जो सपोर्टर थे स्ट्राम कुर्त के, स्ट्राम कुर्त के जो सपोर्टर थे, उन्होंने एक कुरान की कॉपी जो है वो जला दी। उसके बाद में जो MASSIVE OUTBREAK हुआ, और राइट्स स्टार्ट हो गए, क्योंकि जो पीपल्स थे स्ट्राम कुर्स के और जो अदर पार्टीज़ के भी, जिन्होंने कुरान को जलाया और जिन जो वहाँ के और भी मुस्लिम थे उनके बीच में जो है वो राइट्स स्टार्ट हो गए और ये राइट्स जो है वो MASSIVE RIOTS में कन्वर्ट हो गए। और फिर उसके बाद जो कुर्द इस्लाम के जो कुर्द इस्लाम के जो लीडर हैं उन्होंने अपनी स्टेटमेंट भी दी। उन्होंने अपनी स्टेटमेंट में फेसबुक पर उन्होंने अपनी स्टेटमेंट दी और उसमें उन्होंने ये कहा कि सब मर्डर्स, मर्डरर्स जितने हैं, रेपिस्ट जितने हैं और जो अभी जो ये इतना बड़ा OUTBREAK हुआ, यहाँ के जो लोग हैं जिन्होंने ये प्रोटेस्ट किया हुआ है वो सब अलाउ हैं एक्सेप्ट मी, मतलब मुझे ये लोग अलाउ नहीं कर रहे हैं SWEDEN की अथॉरिटी, बाकी सबको ये अलाउ कर रहे हैं। सुनाओ, देखिए ये है SWEDEN, ये मैप में आप देख सकते हैं, ये है SWEDEN और ये है नॉर्वे। सो बेसिकली अभी के लिए मैं आपको यही कहूँगा कि जो ये MASSIVE OUTBREAK हुआ है ये किसी भी तरह रुकना चाहिए, जिससे जो है ज़्यादा लोगों की जानें नहीं जाएं। और इसमें अथॉरिटी ने भी जो है वहाँ की जो SWEDEN की गवर्नमेंट है उन्होंने भी इन पे बैन लगा दिया है कि अब हम आपको एंट्री बिल्कुल भी नहीं देंगे। और इसके अलावा जो है ये MASSIVE जो OUTBREAK हुआ है ये कैसे भी करके ख़त्म होना चाहिए। सो उम्मीद करता हूँ कि यहाँ पे आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा और let's see कि आगे क्या होता है, और जो भी आगे न्यूज़ आएगी तो उस पर मैं और वीडियोस बनाऊंगा। So God bless you, good bye.